Zombie Apocalypse.
Hello बच्चों, welcome to NSP Nikhil sir physics classes में मेरे सारे बच्चों का हार्दिक अभिनंदन, तहे दिल से स्वागत। तो प्यारे बच्चों, आज हम आपका नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं। पांडे जी कौन सा टॉपिक सर? Electric potential. तो आज का लेक्चर 1 जो रहेगा वो इंट्रोडक्शन रहेगा Electric potential का, फुल बेसिक समझेंगे। आज दिमाग में कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगी Electric potential से रिलेटेड। बबुआ क्या Electric potential, तो इस लेक्चर के एंड तक बने रहना। Electric potential से किसी प्रकार की आज के बाद किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत नहीं आएगी कि एक्चुअल में पोटेंशियल का मतलब क्या है। 9th class में, 11th class में हमने ग्रेविटेशनल पोटेंशियल सुना था और यहां +2 में आएगा Electric potential. तो सबसे पहले पांडे जी हम पोटेंशियल का मतलब समझते हैं। तो चलते हैं, तैयार करते हैं आज का टॉपिक क्या, Electric potential. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले एक चीज समझ लेना कि इस इलेक्ट्रिक को तो एक बार साइड में लगा दो, भूल जाओ। सबसे पहले दिमाग में आज सेट कर लो इस पोटेंशियल का क्या मतलब है। पोटेंशियल आपने कई बार अपने मुंह से बोलते हुए ये सुना होगा, किसी को, भाई या बहन को, किसी भी पर्सन को सुना होगा कि तेरे में तो कुछ पोटेंशियल ही नहीं है, ये काम करने का, वर्क करने का, ये कुछ एनर्जी ही नहीं है मतलब। और आपने ये भी सुना है यार तेरे में तो बहुत पोटेंशियल है। तो एक्चुअल में पोटेंशियल जो है वो किसी ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर्ड एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है बच्चा। क्या? तो सबसे पहले ही पोटेंशियल के बारे में एक आइडिया या एक चीज जरूर फिट कर लो कि पोटेंशियल जो होती है वो आपकी स्टोर्ड एनर्जी होती है, जैसा कि सर ने बताया है चुन्नू, आई बात समझ में। क्या होती है पोटेंशियल? Stored energy. एक किस्म का एक वर्क डन होता है, एक अमाउंट ऑफ वर्क डन होता है कुछ करने का। और फिजिक्स में आप सारे जानते हो कि सर जिस टाइप का भी वर्क डन करते हैं या कोई भी वर्क डन करते हैं, that work done is converted into some form of energy. ठीक है, वो वर्क डन जो है वो किसी ना किसी एनर्जी की फॉर्म लेता है बबुआ। तो सबसे पहले सर ने यह समझाया, अभी लिखना कुछ नहीं है क्योंकि आज का लेक्चर है इंट्रोडक्शन, क्योंकि जब तक किसी टॉपिक का बेस तैयार नहीं होगा तो इससे आगे आने वाले जो नेक्स्ट अपकमिंग टॉपिक्स हैं वो अच्छे से समझ में नहीं आएंगे। तो ईयरफोन लगा के अच्छे से कॉन्सेंट्रेट बना के आपको आज चैप्टर का बेसिक समझना है पोटेंशियल का। तो सबसे पहले सर ने यह बताया, मैंने आपको ये बताया कि potential is some stored energy, कुछ स्टोर्ड एनर्जी होता है, कुछ वर्क डन होता है, तो हमने बोला स्टोर्ड एनर्जी। हाँ, अब इस पोटेंशियल को हमें पढ़ना सिलेबस में electric potential है, लेकिन इलेक्ट्रिक पढ़ने से पहले हम जानते हैं 9th class में हमने एक पोटेंशियल पढ़ा था, क्या, जिसको बोलते हैं ग्रेविटेशन पोटेंशियल, ग्रेविटी की अगेंस्ट, ठीक है, ग्रेविटी की अगेंस्ट जब हम किसी ऑब्जेक्ट को किसी हाइट पर लेके जाते हैं, ग्राउंड से किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लिफ्ट करते हैं, तो वो बनता है ग्रेविटेशन पोटेंशियल। तो सर ने यहां एग्जाम्पल नंबर 1 लिया है, ये एग्जाम्पल नंबर 2 लिया है। इन दोनों को समझ लोगे तो फिर हमारा जो मेन टॉपिक Electric potential तहस नहस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मजा आ जाएगा बबुआ। तो देखते हैं, सबसे पहले हम एग्जाम्पल नंबर 1 देखते हैं पोटेंशियल का। आपको खुद फील आएगी, आइडिया लगने लग जाएगा, सर ये होता है पोटेंशियल। हाँ, ये एक सीलिंग है, एक छत है, और इस छत से सर ने एक स्प्रिंग बनाया है। और स्प्रिंग बोलते ही यार मैकेनिक्स की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। क्लास 11th का टॉपिक है restoring force, spring force. Sir spring से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती है, बहुत पढ़ी है, बहुत करी है क्लास 11th, मजेदार फिजिक्स, स्प्रिंग फोर्स। अब होता क्या है, देखो इसी से तो हमारा आज मैचिंग होने वाली है पोटेंशियल से। इलास्टिक पोटेंशियल, इलास्टिसिटी, कुछ खींचते हैं, कंप्रेस करते हैं, कंप्रेसर, स्ट्रेचर। तो एक सीलिंग से एक स्प्रिंग है और स्प्रिंग का एक स्प्रिंग कांस्टेंट है, जैसा कि आपको पता है क्या कि ये बच्चा, और स्प्रिंग से नीचे एक ऑब्जेक्ट है एम मास का। अभी ना तो मैंने इसको दबाया है ना स्ट्रेच किया है, तो अभी ये किस में है, अभी ये एक्स not position पर है, ये रेड वाली लाइन दिख रही है। तो जिस इनिशियल पोजीशन पर ये स्प्रिंग है या ऑब्जेक्ट है, उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन। इसके ऊपर अभी कोई फोर्स नहीं लग रही है। लेकिन अगर मैं इसको स्ट्रेच करना चाहूं, एक स्ट्रेचिंग फोर्स लगाऊं, तो नीचे की तरफ ये दिख रहा है, ये दिख रहा है चुन्नू मुन्नू, ठीक है बबुआ लोग, एक्सटर्नल फोर्स लगा के इस ऑब्जेक्ट पर हमने इस स्प्रिंग को खींच दिया। अब जैसे जैसे खींच रहे हो तो दिमाग में एक विजुअलाइजेशन क्रिएट करो, एक पिक्चराइजेशन क्रिएट करो कि सर मैं जैसे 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 खींच रहा हूं तो इस स्प्रिंग में, इसके स्प्रिंग में कुछ इस एक्सटर्नल फोर्स के कंपैरेटिव या इसके अगेंस्ट इस स्प्रिंग में एक फोर्स जनरेट हो रही है। जैसे जैसे आप खींचोगे इसको बढ़ाने के लिए, वैसे वैसे स्प्रिंग अपने आप में एक एनर्जी रिस्टोर कर रहा है कि ताकि जैसे आप अपना कनेक्शन हटाओ, इस एक्सटर्नल फोर्स को हटाओ, तो ये restoring force tends to back this object to its equilibrium position, back to its original position. तो वो क्या था स्प्रिंग फोर्स। अब एक बात बताओ, ये ए पॉइंट पर था अभी, आप इसको बी पॉइंट पर ले गए, ए से बी आप ले गए x minus x naught, starting x naught बाद में x, तो डिफरेंस आया x minus x। और स्प्रिंग फोर्स FR, ये क्या आपकी रिस्टोरिंग फोर्स है। जो स्प्रिंग फोर्स होती है बेसिकली वो आपकी रिस्टोरिंग फोर्स होती है।
और ये जो आपकी स्प्रिंग फोर्स है ये बिल्कुल इक्वल एंड अपोजिट होती है किसके, एक्सटर्नल फोर्स के। तो आपकी रिस्टोरिंग फोर्स कितनी हुई बच्चा, minus k x minus x naught. अब एक बात बताओ कि आपने इस स्प्रिंग को स्ट्रेच करने में, ठीक है, अभी मैं जो बोल रहा हूं उसको समझना मजा आएगा, ये समझने के बाद फिर ये भी इजीली समझोगे, और इन दोनों को समझने के बाद तो फिर तो ये बच्चा सा टॉपिक हो जाएगा, अरे मजा आएगा। क्या, the work done in stretching और compressing a spring by an object. जब भी किसी ऑब्जेक्ट के द्वारा किसी स्प्रिंग को हम क्या करते हैं, या तो स्ट्रेच या कॉम्प्रेस, अगेंस्ट किसके, किसके अगेंस्ट करते हैं, रिस्टोरिंग फोर्स। अगर आपने नीचे स्ट्रेस किया तो रिस्टोरिंग फोर्स ऊपर लगेगी, अगर आपने ऊपर कंप्रेस किया तो रिस्टोरिंग फोर्स नीचे लगी। रिस्टोरिंग फोर्स का काम ही है कि उसको हम वापस उस सिस्टम को अपने ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन पे लेके आए। तो इस एक्सटर्नल फोर्स के द्वारा, ये जो आप एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हो ये किसके अगेंस्ट लगा रहे हो, तो ये एक्सटर्नल फोर्स जो आप इस रिस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट लगा रहे हो, जैसे जैसे इस डब्बे को, इस ब्लॉक को नीचे लेके आ रहे हो खींचने में, तो यहां जाकर इस स्प्रिंग के अंदर, इस सिस्टम के अंदर एक पोटेंशियल एनर्जी सर स्टोर्ड होगी। पोटेंशियल बोला था ना कि पोटेंशियल क्या होती है, स्टोर्ड। जैसे ही आप अपने एजेंट के द्वारा एक्सटर्नल फोर्स से इसको खींचोगे रिस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट, तो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड होगी इस बी पोर्शन पे। अगर मैं इसको और नीचे ले जाऊं, ये देखो यहां ले आऊं, अगर मैं बच्चा लोग इसको यहां ले आया, ये पोर्शन अब और नीचे है, सपोज करो ये x equal to x dash थी, अब यहां ले आया x equal to x double dash है, वर्टिकल पोर्शन बढ़ रही है। तो अब यहां पर ये C point पर जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड होगी स्प्रिंग के अंदर, वो पहले वाले से भी ज्यादा होगी। क्या कर रहे, और जैसे ही यहां से आप अपना हाथ उठाओगे तो एकदम से ऐसे शू, ये स्प्रिंग इसको वापस अपनी पोजीशन पे लेगा। तो जैसे ही, हाँ, तो आपने एक चीज सीखी कि आइदर इन कॉम्प्रेसिंग और stretching spring by an object, ठीक है, अगेंस्ट रिस्टोरिंग फोर्स। तो स्प्रिंग क्या करता है, spring stored some potential energy, और as we remove the external force, ठीक है, जैसे ही हटाते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी घटनी शुरू हो जाती है, लॉस होनी शुरू हो जाती है। तो आपको पता है एनर्जी ना तो क्रिएट होती है ना डिस्ट्रॉय। तो जैसे आपने अपना हाथ का कनेक्शन हटाया, ये सारी पोटेंशियल एनर्जी किसमें बदलने लगी रे, काइनेटिक। एकदम से ऐसे शू मोशन आया ना, लेकिन खींच रहे हो तो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर, छोड़ा तो काइनेटिक। लेकिन ऐसा करने के दौरान किसी भी पॉइंट पर जब आप काइनेटिक एनर्जी का और पोटेंशियल एनर्जी का जब सम देखोगे, kinetic energy plus potential energy का सम देखोगे, कांस्टेंट मिलेगा। आई बात समझ में? ठीक है, तो टोटल एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहती है। तो ये बात ही सर कुछ आइडिया लगने लग गया कि potential is like a stored energy, some amount of work done, ठीक है, that is going in the form of stored against some force. यहां आपने एक्सटर्नल फोर्स लगाई स्ट्रेचिंग और कंप्रेसिंग करने में, किसके अगेंस्ट? तो जिसके अगेंस्ट करते हो तो वो स्टोर्ड होती है पोटेंशियल की फॉर्म में। बढ़ते हैं सर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। ये बात थी इलास्टिक पोटेंशियल की, सर मजा आ रहा है, electric potential को मजा आएगा समझने में। हाँ, अब बात करते हैं तो प्यारे बच्चों, अब बात करेंगे gravitational potential. Sir gravitational potential, gravitational potential का क्या कंसेप्ट है बबुआ पांडे जी, जरा बताओगे? चलो जल्दी से बताओ। सर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल तो हमने 9th में भी पढ़ा है सर, क्लास 11th में पढ़ा है कि इस ग्रेविटेशनल पोटेंशियल में तो मास का जिक्र होता है, मास बॉडी कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल में क्या रहा होता है, इसमें बच्चा ये रहा होता है कि एक ग्रेविटेशनल फील्ड है, जैसे हमारा ये अर्थ है, हमारी अर्थ है, हम इस अर्थ के ऊपर रह रहे हैं, सर्वाइव कर रहे हैं, तो इस अर्थ के ऊपर हर एक चीज को अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड ने बांध के रखा है नीचे की तरफ, उसको हमेशा अर्थ के सेंटर की तरफ अट्रैक्ट करके रखता है। तो ये हमारी अर्थ है। अभी इस अर्थ की सरफेस पर एक डब्बा पड़ा है सर, ये डब्बा, ठीक है, तो इसकी हाइट अभी जीरो है क्योंकि अभी इसको हम किसी हाइट पर ही नहीं ले गए, अभी तो ग्राउंड पर है। तो सर इसकी पोटेंशियल एनर्जी 0 जूल है। अब एक बात बताओ, अगर मैं इस डब्बे को ऊपर उठाना चाहता हूं, किसी हाइट पर लेकर जाना चाहता हूं, तो मुझे अब किसके अगेंस्ट फोर्स लगानी पड़ेगी और इक्वल एंड अपोजिट लगानी पड़ेगी, काउंटर बैलेंस। तो प्यारे बच्चों, मुझे अगर इस ऑब्जेक्ट को लिफ्ट करना है थोड़ा सा ऊपर, तो मुझे इस ग्रेविटेशनल फोर्स को काउंटर बैलेंस करने का मतलब है कि मुझे इतनी फोर्स लगानी है जितनी ये लग रही है। तो काउंटर बैलेंस का मतलब है कि जस्ट इसको खत्म करने के लिए, कैंसिल आउट करने के लिए हम इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगाएंगे, एक्सटर्नल फोर्स किसके, इस ग्रेविटेशनल फोर्स के। तो जैसे जैसे मैं इसको उठा रहा हूं तो मैं एक फोर्स लगा रहा हूं इस ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट। तो सर आप एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हो, फोर्स लगा रहे हो, डिस्प्लेसमेंट हो रही है, और फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट से सर वर्क डन होता है। सर बहुत पढ़ा है फिजिक्स में, और अभी सर ने स्टार्टिंग में, लेक्चर के स्टार्टिंग में ही बोला है बच्चा लोग कि any work done is converted into any form of energy, किसी फॉर्म ऑफ एनर्जी में बदलता है, तो वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ही तो है। तो पोटेंशियल वापस मीनिंग समझ में आया, स्टोर्ड एनर्जी। यहां आप क्या कर रहे हो, किसी ऑब्जेक्ट को लिफ्ट कर रहे हो from one point to another against gravitational force. यहां क्या कर रहे थे, स्प्रिंग को हम क्या कर रहे थे, स्ट्रेच या कंप्रेस कर रहे थे अगेंस्ट स्प्रिंग फोर्स। तो जिसके अगेंस्ट करते हो वो कोई ना कोई पोटेंशियल में स्टोर्ड ताकत आ रही है उसके पास, ठीक है। तभी तो बोलते हैं तेरे में बहुत पोटेंशियल है रे, तेरे में तो है ही नहीं रे। हाँ, तो बात करते हैं या मास है 1 kg, ठीक है। तो हमने इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगा के इस ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट हम इस ऑब्जेक्ट को लिफ्ट कर रहे हैं। तो अभी स्टार्टिंग में height 0, potential energy 0 joule. अब मास है 1 kg, तो इस बी पॉइंट पर आ गया और ए से बी जो डिस्प्लेसमेंट करी है रे वो 1 मीटर करी है। थारे को समझ में आ रहा है, ठीक है, हमारे को पढ़ाने में आ रहा है, थारे को समझ में आ रहा है। तो इधर देखो कंसंट्रेशन बना के देखो, पोटेंशियल एनर्जी आई 10 जूल। अब फिर बी से सी सर 1 मीटर, डब्बा वापिस 1 kg का, पोटेंशियल एनर्जी 20 जूल। तो जैसे जैसे हाइट कवर हुई, तो ये सी क्या है, ये बी क्या है, ये ए क्या है, ठीक है। अब एक बात बताओ, स्टार्टिंग में डब्बा कहां था? इस वाले में यहां था, थोड़ी देर में डब्बा यहां, थोड़ी देर में यहां। तो बेसिकली आपका जो इलास्टिक पोटेंशियल या ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है वो डिपेंड करता है लोकेशन पे। लोकेशन का मतलब है कि किसी पॉइंट पर डिपेंड करता है कि उस पॉइंट पर कितनी एनर्जी है, थोड़ी देर बाद में उस पॉइंट पर एनर्जी बढ़ गई, बढ़ गई, बढ़ गई, बढ़ गई। तो बेसिकली अब हमें सेकंड फिट कर रहा हूं दिमाग में बात, पहली स्टोर्ड, सेकंड कि potential is the property of a location. किसी लोकेशन की प्रॉपर्टी किसी फील्ड में, ये ग्रेविटेशनल फील्ड में किसी मास की प्रॉपर्टी है। तो जैसे जैसे हाइट कवर हो रही है तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है, ए पर कम, बी पर ज्यादा, सी पर, ठीक है, और ज्यादा और ज्यादा। तो हमने ये चीज देखी कि sir gravitational potential is the property of a location, लेकिन ये सिर्फ एक हाइट पर ही कवर नहीं करता आपका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, मास पर भी डिपेंड करता है। क्योंकि अगर मैं मास अगर यहां 2 kg ले लूं, जैसे 1 kg था, हाइट 1 मीटर थी, तो और ग्रेविटी जी की वैल्यू हमने 10 यूज करी है तो 10 आ गया। अगर बच्चा मैं यहां मास ले लेता 2 और हाइट लेता 1, अब की बार पोटेंशियल एनर्जी बी पर कितनी हो जाती है 20, तो ज्यादा होगी ना। तो मास पर भी डिपेंड करता है और हाइट पर भी डिपेंड करता है कौन, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। तो सर इन दोनों से हमें एक अच्छा सा आइडिया लग गया है कि पोटेंशियल है क्या, स्टोर्ड एनर्जी है, एक लोकेशन है, एक जगह है जिस पॉइंट पर हम बात करते हैं पोटेंशियल एट ए पॉइंट। तो अब मजा आएगा Electric potential को। तो अब तक मैंने जितना ये समझाया है आप नॉलेज के लिए अपनी कॉपी में बच्चा लोग नोट्स में उतार सकते हैं। तो अब इससे रिलेटेड जो अभी हमने समझा है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम इसके लिए राइट डाउन करते हैं। सर बड़ा ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है, बस सर के साथ बने रहिए, सपोर्ट करते रहिए। क्योंकि देखो बच्चा लोग, सिंपल सी बात है कि आप सर की जितनी सपोर्ट करोगे तो मुझे एक डेडिकेशन मिलेगी यहां इस चैनल पे आपके सामने खड़े होने की और ऐसे ऐसे लेक्चर्स लाने की और आपका सिलेबस पूरा कराने की। तो कमेंट किया करो अगर आपको वीडियोस अच्छी लगे, और हो सके शेयर करो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपका मोटिवेशन, आपकी डेडिकेशन मेरी भी डेडिकेशन है। तो स्टार्ट करते हैं। हाँ, सबसे पहला नोट में आपको पॉइंट लिखना है, क्या पहला पॉइंट लिखना है क्या कि सर Electric potential क्या है? It is a stored, ये पेपर में नहीं पूछी जाती है, नॉलेज के लिए है। पेपर में जो आने वाला पार्ट है आपके सिलेबस का वो तो Electric potential है। अरे सीधा स्टार्ट करने का क्या फायदा जब तक आपको बेस ही तैयार नहीं हो। तो it is a stored energy. तो हमारे बच्चों का मतलब सिर्फ हमें सिलेबस कराना नहीं है, फिजिक्स का टॉपिक है ताकि वो इन फ्यूचर कभी ना बोले। It is a stored energy. Second, हाँ, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल के बारे में आपको बोला था मैंने। अच्छा जल्दी से मुझे एक बात बताओ बबुआ, ऐसी चीजें जो पाथ पर डिपेंड नहीं करती फिजिक्स में, जो डिपेंड करती है कि वो पहले कहां था कहां लेके गए हो, इनिशियल और फाइनल पर डिपेंड करे, that is conservative forces. हाँ सर आ गया समझ में। तो gravitational potential is depends upon two things. जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल वो दो चीजों पर डिपेंड कर रहा था, आपने देखा था। एक पहला पॉइंट क्या था, उस ऑब्जेक्ट का मास। सेकंड क्या, लोकेशन। लोकेशन मतलब ग्राउंड से वो किस हाइट पर है, लोकेशन हाइट, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और थर्ड पॉइंट आपका इसका C, it is conservative, it is conservative. और कंजर्वेटिव बबुआ वो होता है which doesn't depend upon path followed by that. आप उस ऑब्जेक्ट को सही आप शू ऐसे ले जाओ, सही ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, कैसे ले जाओ तो आपको सेम ग्रेविटेशनल एनर्जी ही मिलेगी। और सर हमें बस इतना ही मतलब है कि ये इसका इनिशियल है और ये इसका फाइनल है, बस सीधा ले गए, टेढ़ा मेढ़ा कैसे ले जाओ कोई मैटर नहीं करता है कंजर्वेटिव में। तो it is conservative. तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल जो है आपको इस बात पर जोर देना है कि लोकेशन पर डिपेंड करता है कि कहां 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 कहां, और जैसे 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 हाइट कवर हो रही है तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है। अब मैं इस मार्कर को सपोज करो ये मेरे हाथ में था, ग्राउंड पे था, इसको यहां लिया तो मुझे यहां से यहां उठाने में बबुआ थोड़ा ही जोर आया पांडे, फिर यहां से यहां उठाया और जोर आया, क्योंकि ग्रेविटी चाहती है तू नीचे आ रहे ना, कहता मैं तो ऊपर लेके जाऊंगा, और लेके गया और लेके गया। तो जहां तक लेके जाना है अगर वहां से अपना हाथ का कनेक्शन छोड़, अरे गिरा सर गिरा, अरे गिर गया, तो क्या हुआ कि जैसे ही आप एक्सटर्नल फोर्स को नॉलेज के लिए ये भी लिख सकते हो, रिमूव करते हो, तो पोटेंशियल एनर्जी लॉस होती है। और वो लॉस किस फॉर्म में होती है? वो काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में होती है। बहुत ही अच्छा पॉइंट है सर, लेकिन काइनेटिक प्लस पोटेंशियल का बोला वापिस हम किसी भी पॉइंट पर आपको कांस्टेंट मिलेगा।
अरे बहुत ही अच्छी बात है एनसीईआरटी की रे, क्या कि सर एक्सटर्नल फोर्स रिमूव करो, पोटेंशियल एनर्जी लॉस होती जाएगी और काइनेटिक में बदलती जाएगी जैसे जैसे हाइट कवर करे। तो अब आए हम अपने टॉपिक पे, बड़ी बड़ी देर करवाई है लेकिन सर अच्छी बात है क्योंकि बेस तैयार हो गया, आज के बाद नहीं भूलेंगे, ठीक है। कैसे नहीं भूलोगे, हम भूलने नहीं देंगे। तो Electric potential, और जब भी सर इलेक्ट्रिक की बात आए, अब हमें कोई मास का पोटेंशियल नहीं पढ़ना है, ग्रेविटी वाला पोटेंशियल नहीं पढ़ना है, स्प्रिंग वाला पोटेंशियल नहीं पढ़ना है, बट है कॉन्सेप्ट वैसा ही स्टोर्ड है। इलेक्ट्रिक का मतलब whenever you listen this word charge, charge दो टाइप की, एक सोर्स एक टेस्ट। आज के इस लेक्चर में मैं Electric potential का फुल बेस तैयार कर दूंगा, आपका ग्राउंड तैयार कर दूंगा, आगे आने वाली डेरिवेशन मजा आएगा उसको करने में। तो आपको सर ने बताया था जब भी कोई बड़ा चार्ज मैग्नीट्यूड में 10 कूलाम 15 कूलाम बड़े चार्ज का क्यों सोर्स चार्ज बोलते हैं, जिसकी वजह से कोई दायरा बनता है, कोई फील्ड बनता है, कोई इन्फ्लुएंस बनता है। अब ये पॉजिटिव चार्ज से आपको पता है, क्या पता है, electric field lines radially outward निकलती हैं, हर पॉसिबल डायरेक्शन में निकलती हैं, हर पॉसिबल डायरेक्शन में निकलेंगी, बिल्कुल निकलेंगी, अच्छे से निकलेंगी, सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होगा। समझ में आया बबुआ? हाँ, इधर देख रहे चुन्नू, हाँ इधर देख। तो सर इन लाइनों का इन्फ्लुएंस मान के चलो यहां तक, सो हाँ सर ये चार्ज का बन गया फील्ड, बन गया अरे फील्ड। अरे इस चार्ज ने इतना बड़ा फील्ड बनाया तो इसमें बहुत बड़ी ताकत है ना, तभी तो सोर्स बोला है। अब इस फील्ड का इफेक्ट चेक करना है, इस फील्ड का इफेक्ट चेक करना है। चार्ज की दो प्रॉपर्टीज होती हैं, चार्ज की दो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, नॉलेज के लिए लिख सकते हो, और आज हम उसकी सेकंड कैरेक्टरिस्टिक डिस्कस कर रहे हैं। बच्चों देखिए इधर देखो, चार्ज की दो कैरेक्टरिस्टिक्स में सर एक कैरेक्टरिस्टिक है इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमने पढ़ लिया, second characteristic sir electric potential. ये तब समझ में आएगा जब ये समझ में आएगा, क्योंकि इसी से तो पोटेंशियल का मतलब निकलेगा, ठीक है। तो charge have two characteristics, field and potential, ठीक है। तो देखते हैं ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं चार्ज की, ठीक है। इधर देखिए, अब यहां पे इंफिनिटी है, यहां इंफिनिटी। अरे सर कहां इंफिनिटी, बोर्ड से दूर लेके जाओगे क्या? नहीं रे, इधर ही है, घबराओ मत। इन्फिनिटी सर, इन्फिनिटी का मतलब है हमसे बहुत दूर है। तो इन्फिनिटी पर एक चार्ज मान लिया मैंने, एक चार्ज मान लिया मैंने, क्यों क्या टेस्ट चार्ज है। अरे जो टेस्ट चार्ज हम लेके चलते हैं ना वो वेरी स्मॉल होता है फिजिक्स में, बच्चा लोग याद रखना, test charge we taken in physics as very very small, हम कह सकते हैं यूनिट कूलम का, एक कूलम का चार्ज हम कह सकते हैं। तो अभी आप ये समझो रे बच्चा लोग कि सर टेस्ट चार्ज बहुत ही छोटा सा चार्ज है, अभी इससे बहुत दूर है। अब ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो ये तो बहुत बड़ा है, और ये भी पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव इस पॉजिटिव को आने देगा क्या? अब ये वाला जो है इधर समझना, ठीक है, ये तो सर इस चार्ज को जैसे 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 इसके पास लाओगे तो ये लगाएगा रिपल्सिव फोर्स। तो प्यारे बच्चों इस चार्ज को जैसे जैसे इसके पास लेके आओगे तो ये आने थोड़ी देगा, इसके नजदीक किसी पॉइंट पर जैसे लाके छोड़ोगे तो ज्यादा रिपल्सिव फोर्स वो एक्सपीरियंस करेगा, दूर किसी पॉइंट पर छोड़ोगे तो वहां कम रिपल्सिव फोर्स जो है एक्सपीरियंस करेगा। तो बच्चा लोग इधर देखो रे, अगर मैं इस चार्ज को सर मैं यहां रख दूं, यहां रख दूं इस फील्ड के अंदर, बेसिकली इस चार्ज को, इस टेस्ट चार्ज को हम इस फील्ड में रख रहे हैं किसी एक पॉइंट पर, पॉइंट बोल दिया सर ने, और पॉइंट मतलब लोकेशन, लोकेशन आई बस समझ में, तो लोकेशन तुरंत समझ में आ जानी चाहिए, स्टोर्ड है। तो सर इस चार्ज को मैं इन्फिनिटी से यहां इस ए पॉइंट पर ले आया, ठीक है, आराम से थोड़ी ला सकता था तू, इतना आराम से थोड़ी लेके आया, पसीने आए हैं, वर्क डन करना पड़ रहा है, पसीना बहाना पड़ रहा है, किसके अगेंस्ट है? रिपल्सिव फोर्स के लिए। सर ने यहां रिपल्सिव बोला है, स्प्रिंग वाले में आपने स्प्रिंग को स्ट्रेच किया था, इतनी इजीली स्ट्रेच नहीं किया था, किसके अगेंस्ट कर रहे थे? स्प्रिंग के अंदर रिस्टोरिंग फोर्स ऊपर लग रही थी उसके अगेंस्ट। ऐसी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल में आपने डब्बे को ग्राउंड से ऐसे ही ऊपर नहीं उठाया, ग्रेविटी के अगेंस्ट उठाया। तो यही, अरे सेम ही तो कॉन्सेप्ट है, वहां पर भी वर्क डन कर रहे थे इन लिफ्टिंग the object, वहां भी वर्क डन कर रहे थे इन स्ट्रेचिंग the spring, यहां भी वर्क डन कर रहे हैं इन ब्रिंगिंग इन चार्ज। तो जो भी वर्क डन करते हो किसी के अगेंस्ट, वो स्टोरी तो होता है सर पोटेंशियल में। अरे मजा आ गया। तो सर यहां जैसे जैसे इसको चार्ज को लेके आ रहे हैं, रिपल्सिव फोर्स लग रही है, तो आपको एक एक्सटर्नल फोर्स लगानी पड़ेगी, और आपको उतनी ही एक्सटर्नल फोर्स लगानी पड़ेगी जितनी ये रिपल्सन करने में लगा रहा है। क्यों? क्योंकि टेस्ट चार्ज बहुत छोटा है, हम इतनी फोर्स लगाना चाहते हैं कि वो जीरो एक्सेलरेशन से आए। ये सारे पॉइंट्स लिखूंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। नेट फोर्स जीरो जाती है, जीरो एक्सेलरेशन से चार्ज आता है, बहुत ही इनफाइनाइट कांस्टेंट स्पीड से आता है, क्योंकि नेट फोर्स जीरो, अभी समझ लो, लिखवा कुछ लिखना नहीं है, नेट फोर्स जीरो का मतलब है एक्सेलरेशन जीरो, क्योंकि F equal to होता है ma, मास तो दुनिया में कभी जीरो हो नहीं सकता रे, एक्सेलरेशन जीरो होगा। और एक्सेलरेशन का मतलब होता है final velocity minus initial velocity upon time. किसी भी टाइम पर उसका u भी सेम है, उसका v भी सेम है, मतलब आप उस चार्ज को लेके आ रहे थे 10 मीटर पर सेकंड से, बाद में भी 10 मीटर पर सेकंड, बाद में भी 10 मीटर पर सेकंड, तो 10 10 10 कॉन्स्टेंट स्पीड से लेके आओगे, zero acceleration, net force zero.
ठीक है, क्योंकि आराम आराम से slowly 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 मध्यम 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 पास आ रहा है, ठीक है। तो सर इस ए पॉइंट पर जब लेके आए तो अब ये ए पॉइंट है इस चार्ज से थोड़ा सा दूर है, तो प्यारे बच्चों जब इस ए पॉइंट पर ये चार्ज आ जाएगा, ठीक है, यहां तो ये लग रहा है रिपल्सिव फोर्स, याद रखना इलेक्ट्रिक फील्ड लग रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड लग रहा है एक पॉजिटिव चार्ज से रेडियली आउटवर्ड, जैसा कि सर ने बताया। अब इस ए पॉइंट पर लगेगी आपकी लेस रिपल्सिव फोर्स। तो टेस्ट चार्ज को किसी इंफिनिटी से किसी पॉइंट पर लोकेट करने में जो आपने वर्क डन किया, ठीक है, वही डेफिनेशन बनने वाली Electric potential की, कोई न्यारी थोड़ी बनने वाली है। The amount of work done in bringing a unit positive charge from infinity to some point in the field of source charge is stored in the form of potential energy. तो यहां से यहां सर आपने जो वर्क डन किया है वो इस पॉइंट पर आकर स्टोर्ड हो जाएगा एक पोटेंशियल में। और बेसिकली इस पॉइंट पर जो पोटेंशियल आया वो कोई एक्चुअल वैल्यू नहीं है, वो कोई सिंपल पोटेंशियल नहीं है, वो इस पॉइंट का और इस पॉइंट का पोटेंशियल का डिफरेंस है। ये बात एनसीईआरटी कहती है कि this is not the actual value of potential, क्योंकि इसका कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है। क्यों? क्योंकि सर आपने चार्ज को यहां से यहां किया है तो आपने वर्क डन किया है, तो इन दो पॉइंटों के बीच में किया है। तो बेसिकली पोटेंशियल जो होता है वो एक, ये भी समझ लो, बाद में मत कहना नहीं समझा है, डिफरेंस होता है पोटेंशियल, एक्चुअल पोटेंशियल कुछ नहीं होता है, ठीक है। हमेशा डिफरेंस का मतलब कहां था, वापिस वही कंजर्वेटिव की बात आ जाए करो, दिमाग में लेके आ जाए करो। कंजर्वेटिव सर, कंजर्वेटिव जो इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट पर डिपेंड करे। तो जब भी पोटेंशियल की बात आए, स्टोर्ड, लोकेशन, कंजर्वेटिव, ये चीजें दिमाग में तुरंत और अत्यंत घूमनी चाहिए, ठीक है। तो ए पॉइंट पर जब चार्ज को लोकेट कर दिया तो यहां फोर्स लगी कम, तो यहां फोर्स लगी कम तो यहां पर पोटेंशियल की एक वैल्यू आई, तो यहां पोटेंशियल सर माना कितना, VA, यहां पोटेंशियल VA। Sir मैं इस चार्ज को अब ए से भी आगे लेके फील्ड के अंदर सोर्स के पास, अरे इस शेर के पास बिठाना कोई आसान बात है क्या, यहां इस चार्ज को अब यहां ले आया, तो अब तो ये जो टेस्ट चार्ज है, ये टेस्ट चार्ज जो है बी पर आ गया और अंदर आ गया, तो इस सोर्स के नजदीक आ गया, यहां क्या लगेगी, अरे मोर रिपल्सिव फोर्स, पसीने छूट जाएंगे, मोर रिपल्सिव फोर्स। तो यहां अब यहां पर रखने के लिए आपको यहां से यहां इतना वर्क डन करना पड़ा, तो यहां से यहां तक जो वर्क डन करना पड़ा, अब इस केस से ज्यादा वर्क डन करना पड़ेगा आपको यहां से यहां रखने में। तो आपकी बार जितना ज्यादा वर्क डन करोगे और शेर के पास बैठ जाओगे, कुछ ताकत ही होगी ना, कुछ दम वाली बात है, तो यहां मोर पोटेंशियल होगा।
या मोर। तो यहां पोटेंशियल हमने मान लिया VB, तो चार्ज को A से B लेके गए जिस पर पोटेंशियल था VA और VB। Starting में चार्ज कहां पड़ा होता है? इंफिनिटी पर। एक्चुअल कोई मतलब नहीं है, डिफरेंस होता है कि पहले कहां था बाद में कहां है। तो हमने ये देखा बेसिकली Electric potential है क्या, कि सर आप चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट लेके आ रहे हो, किसी फील्ड में लेके आ रहे हो, किसी अनदर चार्ज के सोर्स चार्ज की फील्ड में, और जो वर्क डन कर रहे हो वो अगेंस्ट कर रहे हो किसके? रिपल्सिव फोर्स के, by applying an equal and opposite force, external force इसके अगेंस्ट। और वो एक्सटर्नल फोर्स इतनी लगाऊंगा कि बस ये काउंटर बैलेंस हो जाए, जितनी लग रही उतनी मैं लगाऊं। ठीक है बच्चा लोग, तो नेट फोर्स जीरो, एक्सेलरेशन जीरो। तो अब ये डायग्राम जल्दी से उतार लो, अब हम इसकी देखने वाले हैं डेफिनेशन। तो बच्चों अब हम देखेंगे Electric potential की डेफिनेशन। ठीक है, इसको हम रब कर देते हैं। तो सर ने बताया कि सर Electric potential जो है वो अमाउंट ऑफ वर्क डन होता है। तो अब आपको डेफिनेशन लिखनी है रे बबुआ, किसकी? Electric potential की। ठीक है, I think सभी को समझ में आ गया है। अब Electric potential का मतलब क्या है? Electric potential को V से डिनोट करते हैं, V से। और बेसिकली Electric potential में अब आपको लिखना है क्या, ठीक है, कि sir it is defined as, it is defined as the amount of work done, amount of work done in bringing लेके आने में, क्या लेके आने में, in bringing unit, unit एक पॉजिटिव चार्ज, कहां से, from infinity to a point, to a point, to a point. लेकिन कैसे लेके आना है? विदाउट एक्सेलरेशन, बिना एक्सेलरेशन के, जीरो एक्सेलरेशन के, विदाउट एक्सेलरेशन, ठीक है, in the field against repulsive force, against. देखो इससे प्यारी डेफिनेशन नहीं बन सकती, एक एक चीज लिख दिए, दिमाग में एक एक कंसेप्ट क्लियर हो गया। ठीक है, तो रिपल्सिव फोर्स के अगेंस्ट फील्ड में विदाउट एक्सेलरेशन इन्फिनिटी से किसी चार्ज को लेकर आने में जो वर्क डन होता है, और कोई भी वर्क डन सर ने बताया है एनर्जी में बदलता है, तो against repulsive force is stored, stored आ गया ना, देखो स्टोर्ड, तो is stored in the form of, Pandey ji किसमें, is stored in the form of electric potential. Stored, जिस पॉइंट पर आप लाके रख रहे हो, लोकेट कर रहे हो, उस पॉइंट पर एक पोटेंशियल की वैल्यू बनेगी, is stored. तभी तो बोला ये एक लोकेशन प्रॉपर्टी है, in the form of in the form of electric potential at that point. आ गया सर, मजा आ गया टॉपिक को समझ के, ठीक है। आगे आने वाली डेरिवेशंस भी बहुत अच्छे से समझ में आएगी, पूरी लेक्चर सीरीज मिलेंगी आपको, बस सर के साथ बने रहिए। तो अब एक चीज और बता रहा हूं, उस चीज को और समझ लेना, ठीक है, फिर तो क्लियर ही हो जाएगा, फिर तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहेगी। ये सोर्स चार्ज, ये सोर्स बड़ा चार्ज, ठीक है, और ये इसका फील्ड है, मान के चलो यहां तक इसकी रेंज है, और ये इंफिनिटी, ये इंफिनिटी, यहां पड़ा एक टेस्ट चार्ज क्यू, ठीक है। अब सर हम इस टेस्ट चार्ज को वहां से यहां लेके आएंगे तो आने थोड़ी देगा, क्या लगाएगा रे, बताया ना, रिपल्सिव फोर्स लगाया। तो सर हम यहां पर एक पॉइंट है, मान के चलो ये आर पॉइंट है, आर, सर ये पॉइंट है पी। तो सर इस आर पॉइंट पर इसको उठाकर यहां लाने में हमने एक वर्क डन किया, और वो वर्क डन जो है सर इस पॉइंट पर आकर एक पोटेंशियल की वैल्यू पर जाकर स्टोर हो गया, तो हम कहेंगे वो पोटेंशियल आ गया VR। Sir फिर वापस हमने इसको यहां से यहां रखा, तो स्टार्टिंग से फिर हमने इसको यहां माना, तो यहां फिर एक वर्क डन और करना पड़ा जो इस पॉइंट पर एक पोटेंशियल पर स्टोर हुआ, कितना VP। आई बात समझ में? फिर हम ये भूल जाएंगे, फिर हम ये कहेंगे आगे जाकर हम अपनी बात बदल देंगे कि चार्ज जो है वो आर से पी गया है through a small displacement dr। तो अभी आप ये समझो कि चार्ज सबसे पहले इंफिनिटी से उस पॉइंट पर आता है, फिर आगे जाता है, ठीक है। तो अब एक चीज समझना जो मैं बताने वाला हूं, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। तो अब ये इस पॉइंट पर जब आपने इसको रखा तो वर्क डन किया होगा, कुछ मेहनत की होगी, कुछ पसीना बहाया होगा, तो वो वर्क डन जो है यहां पर कुछ एनर्जी की फॉर्म में जाता है। तो यहां से यहां इस चार्ज को लेके आने में जो पोटेंशियल एनर्जी इस चार्ज ने स्टोर करी है, सपोज करो वो करिए 20 जूल, ठीक है, या हम कहें 10 जूल करिए, सपोज करो 10 जूल, ठीक है। और जब इस चार्ज को आगे इस चार्ज के नजदीक ले आओगे तो और ज्यादा वर्क डन करना पड़ेगा, क्योंकि ज्यादा रिपल्सिव फोर्स लगाएगा। तो यहां पर एक पोटेंशियल एनर्जी और स्टोर हुई, अब की बार हुई 20 जूल। तो हमने एक चीज देखी कि सर जैसे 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 हम चार्ज के पास जा रहे हैं ना, पोटेंशियल एनर्जी जो स्टोर्ड फॉर्म में है वो बढ़ रही है। तो अगर मैं कहूं कि चार्ज को यहां से यहां गए तो हमें इन दोनों का एक डिफरेंस मिलेगा। तो आपने कितना का वर्क डन किया, जस्ट ये जो वर्क डन किया ना आपने, ये 10 जूल का, ये तो इंफिनिटी से किया है, ये भी 20 जूल इंफिनिटी से किया है। लेकिन अगर मैं ये कहूं यहां पर 20 जूल थी पोटेंशियल एनर्जी, वापस लिख लेते हैं, अगर मैं चार्ज को R से P लेके जाऊं इसके फील्ड में तो मुझे कितना वर्क डन करना पड़ेगा? तो इन दोनों पॉइंट पर जो पोटेंशियल एनर्जी का डिफरेंस है 10 जूल, इतना ही वर्क डन करना पड़ेगा। समझ में आया? तो आपने एक चीज देखी कि सर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो एक स्टोर्ड है, ठीक है। हाँ, एक चीज और याद रखना कि आप इंफिनिटी से चाहे एक कूलाम को लेके आओ चाहे 2 कूलाम को लेके आओ, कोई मैटर नहीं करता, ठीक है। क्योंकि मान के चलो अगर मैं ये कहूं एक कूलाम को लेके आने में, एक कूलाम को लेके आने में इस आर पॉइंट तक, इस आर पॉइंट तक 12 जूल पसीना बहाना पड़ा। इस एक कूलाम को दोबारा बोल रहा हूं, समझ लो, इस एक कूलाम को प्यारे बच्चों इंफिनिटी से इस आर पॉइंट पर रखने में 12 जूल। तो ये 12 जूल सर ने क्या बोला है? ये बोला है potential energy in bringing a charge from infinity to R of 1 coulomb. और कितने का चार्ज है? एक कूलाम का। तो एक कूलाम के चार्ज को 12 जूल की एनर्जी लगाने में पोटेंशियल इस आर पॉइंट पर बना V is equal to potential energy by Q। और पोटेंशियल एनर्जी एक वर्क डन ही तो है, इसको या W बोल दो एक ही बात है, या तो इसको W by Q बोल दो एक ही बात है, क्योंकि वर्क डन एनर्जी में ही बदलता है। तो देखो कितना पोटेंशियल इस पॉइंट पर बनेगा, 12/1, 12 वोल्ट पोटेंशियल आ गया। अगर मैं इससे 2 टाइम्स चार्ज की वैल्यू बढ़ा दूं और 2 कूलाम का चार्ज लेके आऊं और इस पॉइंट पर लाने, और चार्ज डबल करने से चार्ज की वैल्यू, जब स्टार्टिंग में 1 कूलाम था, 1 कूलाम था समझना, तो 12 जूल वर्क डन करना पड़ा, पसीना बहाना पड़ा। अगर मैं यहां पर चार्ज था 1 पॉजिटिव, अब 2 पॉजिटिव कर दूं और वापस इसी पॉइंट पर रखूं, तो वहां पर जो पोटेंशियल बनेगा वो 12 ही तो बनना चाहिए। अब ये थोड़ी है सर एक पॉजिटिव को लेके आए तो 12, दो पॉजिटिव को इसी पॉइंट पर लेके आए तो क्या, ये थोड़ी 24 थोड़ी हो जाएगा रे, 12 ही तो रहेगा, एक पॉइंट पर एक ही पोटेंशियल एग्जिस्ट करेगा ना। तो अब होगा क्या सर, 2 पॉजिटिव है ना, तो चार्ज की वैल्यू बढ़ गई, तो चार्ज की वैल्यू बढ़ने से आपको वर्क डन भी तो ज्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि ज्यादा फोर्स लगाएगा, चार्ज की वैल्यू बढ़ रही है, ठीक है, और ज्यादा लगे तो यहां चार्ज बढ़ रहा है। तो सपोज करो अब यहां से यहां इसको लेके आने में, एक कूलाम को लेके आने में 12 जूल में, दो पॉजिटिव को लेके 24 जूल, वापिस 12 बनेगा। देखो अब पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, 24 जूल, चार्ज कितना है 2, तो अब पोटेंशियल बताओ 24/2, तो वापिस 12 वोल्ट। तो सर समझ में आ गया कि सर चाहे एक कूलाम को लेके आओ, 1 यूनिट लेके आओ या 2 यूनिट, पोटेंशियल एनर्जी 2 टाइम्स होती जाएगी, 12 जूल से 24। लेकिन उस पॉइंट पर जो पोटेंशियल होगा ना वो होता है work done per unit charge, वो आएगा तो एक ही कूलाम का, ठीक है। तो सर ये डेफिनेशन बन गई, फॉर्मूला बन गया, अरे सर मजा आ गया। तो प्यारे बच्चों Electric potential की डेफिनेशन आपको लिखनी है, V equal to W upon Q। ये बन गई W upon Q। और इसकी SI unit प्यारे बच्चों, W की यूनिट क्या है? जूल, चार्ज की यूनिट कुलाम, और एक जूल मेहनत करने में, एक कुलाम को लेके आने में एक वोल्ट उस लोकेशन पे राइज हो जाएगा। तो वो डेफिनेशन थी, ये फॉर्मूला था, ये ऐसा यूनिट है, डायमेंशनल फॉर्मूला आपको लिखना है। क्या? Work done M L2 T minus 2, charge का Q A T, क्या आ गया? M1 L2 T minus 3 A minus 1। ये डायमेंशनल फॉर्मूला आ गया हमारा Electric potential का। इसको भी लिख लेना रे चुन्नू मुन्नू, ठीक है। तो हमारा ये डस्टर गिर गया, उठा लेते हैं। तो हमने ये चीज नोट करी, हमने देखी। अब इसके अंदर आपको नोट में लिखना है, नोट में लिखना है क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहला point, electric potential is the property of location, ठीक है, इन इलेक्ट्रिक फील्ड। जो electric potential वो एक प्रॉपर्टी है लोकेशन की इलेक्ट्रिक फील्ड में, पहली इस बात पर डिपेंड करता है। दूसरी sir, it depends upon the charge of the object, ये चार्ज डिपेंडेंसी है। ग्रेविटेशनल फोर्स जो थी वो मास डिपेंडेंसी थी, ये है चार्ज डिपेंडेंसी, ठीक है। तो चीजों को ना कंपेयर करके पढ़ा करो, मजा आएगा। It depends upon charge. Sir आ गया समझ में। तो सर Electric potential का बेसिक समझ में आ गया, ये समझ में आ गया कि आगे से पोटेंशियल का टॉपिक नहीं भूलेंगे। पोटेंशियल का मतलब हम रिलेट करेंगे स्टोर्ड वर्क डन, किसी के अगेंस्ट ताकत लग रही है, जोर आ रहा है। तो अब हम एक चीज करने वाले हैं, छोटी सी हम डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी। तो लास्ट पॉइंट रहेगा आज का ये हमारा, ठीक है। तो write down the heading, syllabus शुरू हो चुका है Electric potential का। अब हम बात करेंगे electric potential energy, electric potential energy, electric potential energy start कर रहे हैं। पहला टॉपिक है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, यू से डिनोट करते हैं। तो प्यारे बच्चों इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी को करने के लिए आपको वापस वही डायग्राम सोर्स चार्ज बनाना पड़ेगा। इस सोर्स चार्ज से ये है सर इन्फिनिटी, सर इस इन्फिनिटी पर एक टेस्ट चार्ज पड़ा रहेगा क्यू, एक कूलम का। सर एक पॉइंट ले लिया हमने ये आर और एक पॉइंट ले लिया पी। तो सबसे पहले जो चार्ज था वो आर पे था, अरे ऐसे ही थोड़ी आया आर पे, कुछ वर्क डन किया है। तो यहां पर एक पोटेंशियल बनेगा VR।
ठीक है। और यहां एक पोटेंशियल एनर्जी जनरेट होगी, कितनी, UR, यहां एक वर्क डन होगा। सर यहां वापिस इस चार्ज को जब R से आगे सरकाऊंगा मैं, R से कितनी डिस्प्लेसमेंट, dr, ठीक है, dr displacement कर रहे हैं, तो इस P point पर वापिस एक पोटेंशियल आएगा VP। और इस चार्ज को यहां से यहां रखने में आपने जो वर्क डन किया वो किया UR, और सर इस चार्ज को यहां से यहां रखने में आपने एनर्जी वेस्ट करी, वर्क डन किया सर UP, और ये यूपी हमेशा ग्रेटर देन रहेगा UR, क्योंकि जैसे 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 चार्ज के क्लोज होगी ज्यादा वर्क डन करना पड़ेगा, ज्यादा एनर्जी स्टोर होगी, पीछे रहेंगे less force, less energy, less potential. तो ये पॉइंट रहेगा हाई पोटेंशियल का। अरे बात मजे की बात है सर पांडे जी, और ये रहेगा लो पोटेंशियल का। तो आ गया ना इन दोनों में high potential minus low potential, higher minus lower difference. अरे चार्ज की मूवमेंट ही होती है, चार्ज किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक तब मूव करता है जब उनके बीच में एक पोटेंशियल का डिफरेंस हो, और potential difference is the main reason to the flow of charge. Sir सारी चैन जोड़ रहे हैं बेसिक्स की, मजा आएगा। बेसिक्स स्ट्रॉन्ग होते हैं तो क्वेश्चंस इजीली सोल्व होते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, consider some electric field of source charge, ठीक है। ये इस सोर्स चार्ज ने एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट कर रखा है और इसके रीजन के अंदर हम एक टेस्ट चार्ज को लेके आ रहे हैं, ठीक है, किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, तो कितनी एनर्जी स्टोर होती है। तो आपको लिखना है consider some electric field of charge Q and now imagine क्या कर रहे हैं हम, इमेजिन कर रहे हैं। Now imagine we are bringing, we are क्या कर रहे हैं हम, ब्रिंग कर रहे हैं, लेके आ रहे हैं, bringing a test charge, a test charge from point R to P. अरे चार्ज को आप R से P लेके गए हो through a small displacement dr, ठीक है। तो उसके लिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी हम U देख रहे हैं कितना आएगी, इतना लिखो, कंसीडर सम क्या electric field of charge Q, तो इस चार्ज Q का हमने एक इलेक्ट्रिक फील्ड मान लिया। Now imagine, तो प्यारे बच्चों आपको इमेजिन करना है कि हम एक चार्ज को, एक टेस्ट चार्ज को R से P लेके आ रहे हैं, ठीक है, लेके आ रहे हैं। तो देखते हैं आगे क्या है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मैं लिखा रहा हूं टेस्ट चार्ज के बारे में, क्या है, लेके कैसे आना है, क्या होगा, ठीक है, नोट में लिखना है, नोट में। सबसे पहले जो टेस्ट चार्ज लेके आओगे वो इस रिपल्सिव फोर्स के ही तो अगेंस्ट लेके आओगे। अरे रिपल्सिव फोर्स तो तब लगेगी ना जब ये दोनों नेचर में एक जैसे हो, लाइक चार्जेस हो, या तो ये दोनों पॉजिटिव हो या ये दोनों नेगेटिव हो। तो एक बात तो ये चीज याद रखना डेरिवेशन करते वक्त पहला, कि both Q and small q, ठीक है, या तो क्या होना चाहिए, should be should be positive और नेगेटिव। ये चीज याद रखना, या तो सर ये दोनों पॉजिटिव होंगे या सर ये दोनों नेगेटिव होंगे, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरा पॉइंट बच्चों आपको लिखना है, दूसरा पॉइंट लिखना है कि सर जो टेस्ट चार्ज है वो बहुत छोटा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि ये तो बहुत बड़ा है और कोई भी चार्ज होता है वो अपना कोई फील्ड बनाता होगा, अगर इसको भी बड़ा ले लोगे तो ये भी फील्ड बनाएगा, इसका फील्ड और इसका फील्ड कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होंगे। तो हमें जो लेके आ रहे हो ना जो चार्ज, ये हमेशा फिक्स रहेगा ओरिजिन पे, इसको फिक्स रखते हैं ओरिजिन पे, और जिसको लेके आते हो वो इतना स्मॉल होता है कि इसके द्वारा जो फील्ड बनता है वो इसको अफेक्ट ना करे, इस ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन को डिस्टर्ब ना करे वो टेस्ट चार्ज सोर्स चार्ज को। तो test charge should be very small, ठीक है, ताकि that's why important बात है, छोटी छोटी बेसिक बात बता रहा हूं। It does not disturb, it does not disturb किसको रे बबुआ, it does not disturb the original configuration. ये लिख लेना, ओरिजिनल, इस ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन को डिस्टर्ब ना करे, मतलब इसके फील्ड को अफेक्ट ना करे, इसलिए हमें छोटा रखना है। ये मोटा ले लोगे, ये मोटा ले लोगे तो मोटा फील्ड बनाएगा, मोटा मोटा भिड़ेंगे तो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, तहस नहस हो जाएगा, काम बनेगा नहीं। तीसरा पॉइंट, ठीक है, तीसरा पॉइंट प्यारे बच्चों, बाबा इधर देखो, जो टेस्ट चार्ज लेके आ रहे हो, ठीक है, कि to bring test charge we apply an external force, ठीक है ना, एक्सटर्नल फोर्स जस्ट इनफ, इतनी ही लगाएंगे, just enough to counter balance, to counter balance का मतलब क्या है? काउंटर बैलेंस का मतलब जितनी वो लग रही है उतनी आप लगा दो, बस लगने की डायरेक्शन अपोजिट है, तो टू काउंटर बैलेंस, ठीक है, the electric force. ये आपको थर्ड पॉइंट में लिखना है इसकी, ठीक है, ये डेरिवेशन है। तो अगर रिपल्सिव फोर्स लग रही है 10 न्यूटन की, तो आपको भी 10 न्यूटन लगानी है इसके अगेंस्ट, ठीक है। तो नेट फोर्स क्या हो जाएगी चार्ज पे, जीरो। तो ये आएगा कैसे, जीरो एक्सेलरेशन से आएगा, ठीक है। तो बच्चे लोग आपको यही चीज तो लिखनी है क्या, ठीक है, अब इसी के अंदर ही लिखना है, ठीक है ना। तो काउंटर बैलेंस, ठीक है, so acceleration becomes zero, acceleration become zero due to किसकी वजह से, ये एक्सेलरेशन जो जीरो हो जाएगा किसकी वजह से हो जाएगा, due to F net zero. तो ये चार्ज आएगा कैसे, so it comes with, sir ये आएगा, it comes with, ये आता है किसके साथ, with infinite small, Infinite small constant speed. देखो एक एक बेसिक बात, कांस्टेंट स्पीड, बिल्कुल कांस्टेंट स्पीड से सर आएगा। तो अब एक बात बताओ मुझे, अब हम बात कर रहे हैं, बस लास्ट पॉइंट है और आज के इस लेक्चर का बेसिक हमने बड़े अच्छे से कर लिया। तो work done in bringing a charge from R to P, और वर्क डन सर फिजिक्स में सर एक ही तरीका होता है वर्क डन लिखने का, क्या? R to P। क्या होता है बबुआ जल्दी से बताओ Pandey ji, work done from R to P, तो फोर्स लगानी पड़ेगी। देखो कितनी फोर्स लगानी पड़ेगी, हाँ इधर लग रही है FE electric force, आप लगा रहे हो, आप लगा रहे हो, इसको भूल जाओ, आप लगा रहे हो क्या, आप लगा रहे हो, इधर देखो ये डिस्प्लेसमेंट है dr, ये लग रही इलेक्ट्रिक फोर्स, इसके अगेंस्ट एक फोर्स लगाओगे, कौन सी? एक्सटर्नल फोर्स, और ये एक्सटर्नल फोर्स सर इक्वल होगी इलेक्ट्रिक फोर्स के, बट अपोजिट होगी डायरेक्शन में। ये माइनस साइन यही इंडिकेट करता है कि the direction of external force is opposite to the electric force, ठीक है, बट इक्वल इन मैग्नीट्यूड। हाँ, तो वर्क डन कहां से कहां कर रहे हैं? आर से पी, और work done sir given by force into displacement, क्या? F external into dr। तो अब एक बात बताओ, एक्सटर्नल फोर्स तो इधर ही लगेगी और डिस्प्लेसमेंट भी इधर, तो एक्सटर्नल फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में, तो इस केस में थीटा कितना है? जीरो। इसको ऐसा भी तो लिख सकता हूं, minus R to P F of E dr, क्योंकि यहां थीटा कितना है? 180। अरे इलेक्ट्रिक फोर्स इधर, डिस्प्लेसमेंट इधर, तो दोनों के बीच का एंगल कितना है रे बबुआ? 180। चाहे आप इससे करो चाहे इससे करो, बात एक ही है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं क्या है, तो इसको मैं रब कर दूं, हाँ सर इधर देखो अब, तो आर से पी लेके आ रहे थे, आर से पी, तो हमने ये देखा जो वर्क डन था वो स्टोर्ड हो रहा था किसकी फॉर्म में? Potential energy. तो आर से कहां गए? आर से पी करना है, सॉरी, हाँ आर से पी, तो पी पे, तो ये सोर्स था, ये पी था, ये आर था, यहां पर पोटेंशियल एनर्जी यूपी, यूआर और यूपी ग्रेटर देन यूआर। तो सर क्या बना था? सर यहां पर बना था हमारे पास यूपी माइनस यूआर। तो बच्चों ये आया हमारे पास यूपी माइनस यूआर। अब यूपी क्या है? यूपी है सर जिस पॉइंट पर आपने फाइनली इसको रखा है, फाइनल पॉइंट। यूआर क्या है सर? इसका इनिशियल। तो सर इनिशियल फाइनल पर ही कोई बात डिपेंड करे वो तो कंजर्वेटिव हो जाती है। अरे सर ये भी बात हमें समझ में आ गई थी और मजा आ गया समझ के, बेसिक क्लियर हो गया, कंजर्वेटिव। और यूपी माइनस यूआर जो एक डिफरेंस है, तो इसको हम लिखेंगे डेल्टा यू।
Delta U. और सर V equal to होता है W upon में Q, क्योंकि पोटेंशियल होता है sir work done per unit charge, और इसको हम ये भी तो लिख सकते हैं डेल्टा U upon Q। तो ये जो वर्क डन कर रहे हो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में कर रहे हो, तो वो एक एनर्जी का डिफरेंस ही तो है। अगर मैं इसके नीचे कर दूं Q, क्योंकि इसी को तो लेके आ रहे थे ना, Q को ही तो लेके आ रहे थे यहां से यहां, तो डेल्टा U upon Q। तो प्यारे बच्चों क्या बन जाएगा जल्दी से बताइए, डेल्टा U क्या है हमारे पास, डेल्टा U क्या है, UP minus UR upon में Q। अब इस Q को इन ऊपर वाली दोनों टर्म्स के नीचे अलग अलग कर दें तो UP upon Q, UP UR upon Q, UP, हाँ आदित्यनाथ योगी वाला यूपी नहीं है ये योगीनाथ वाला यूपी नहीं है, ये यूपी ये वाला यूपी माइनस UR। अब यूपी बाई क्यू क्या है, अरे ऐसा ही तो है, V equal to W upon Q तो है ही, एनर्जी बाई चार्ज ही तो है, पोटेंशियल देगा ना। तो इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना आया, VP आया, इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना आया, VR आया, और इन दोनों का आया पोटेंशियल डिफरेंस। तो ये क्या बना, अरे ये क्या बना अरे बच्चा, ये सीक्वेंस में चल रहा है, इधर चीज ध्यान देना ये, ठीक है। तो जो वर्क डन आया है, ये जो वर्क डन निकाल रहे हैं हम R2P, ठीक है, ये वर्क डन निकाला है हमने R2P, इसको डिवाइड कर दें, इसको डिवाइड कर दें हम किससे, चार्ज से, तो क्या आ रहा है, ये चीज आ रही है, तो क्या आ रहा है, UP by Q क्या है हमारे पास, VP, और ये क्या है हमारे पास, VQ, और ये क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस। और स्टार्टिंग में ही सर ने बोला कि electric potential is not the actual value, क्योंकि वो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, this is the physical significance, ठीक है ना। Electric potential खुद एक एक्चुअल वैल्यू नहीं है, वो एक डिफरेंस है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ये था आज का लेक्चर Electric potential का फुल बेसिक निखिल सर के द्वारा। तो नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे एक पॉइंट चार्ज से किसी डिस्टेंस पर किसी पॉइंट पर Electric potential की डेरिवेशन शुरू करेंगे। तब तक के लिए इस लेक्चर को अच्छे से एंजॉय से दोबारा से ईयरफोन्स लगा के समझिए, और कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में, और जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है जो हमने बनाया है उसमें आप अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। तो जो नए बच्चे हैं वो हमारे गर्ल्स और बॉयज सेपरेट ग्रुप में अलग से ज्वाइन हो सकते हैं। आपको इस कॉन्टेक्ट नंबर पर मुझे मैसेज लिखना है हाई का, ठीक है ना, व्हाट्सएप ग्रुप। तो हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है बच्चा लोग वो है सर क्या हमारा व्हाट्सएप ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप पर कांटेक्ट करना है आपको इस नंबर पर 9728149284। इस ग्रुप के अंदर हर एक बच्चे की प्रॉब्लम्स को हम कवर अप करते हैं, ठीक है। कोई पीडीएफ है, कोई असाइनमेंट है, वो हम बच्चों को डेली बेसिस पर हम देते रहेंगे बच्चे की परफॉर्मेंस के लिए। तो आप ज्वाइन हो सकते हैं आपकी बेटरमेंट के लिए व्हाट्सएप। तो आपको अपना नेम, अपनी क्लास और कहां से बिलोंग करते हो ये चीज आपको लिखनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए डेडिकेशन के साथ। तब तक सर को सपोर्ट करते रहिए, ठीक है। घर रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, बाय।
Zombie Apocalypse.